हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं alpex solar IPO की subscription status and updated GMP के बारे में। हमने इस कंपनी से रिलेटेड एक डिटेल वीडियो बना रखी है जिसमें हमने इस कंपनी के फाइनेंस के बारे में बात की थी, इसके केपीआई फैक्टर जैसे कि R O E, R O C, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो के बारे में बात की थी। हमने इसके इंपॉर्टेंट डेट्स एंड डिटेल्स देखी थी कि कंपनी कब का IPO कब ओपन होने वाला है, क्लोज होने वाला है, रिफंड कब तक मिलेगा, इसकी इंटीमेशन कब तक आएगी, इसके जो लिस्टेड है शेयर्स कब मार्केट में लिस्टेड होंगे। इसके अलावा हमने इसके बारे कंपनी के बारे में ब्रीफ में जाना था कि कंपनी क्या काम करती है, कहाँ कहाँ पर इसका क्लाइंट बेस है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। फिर हमने इसका GMP देखा था। फिर हमने इसके जो नेगेटिव एंड पॉजिटिव पॉइंट्स थे उनको कंसीडर करते हुए हमने डिसीजन लिया था कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो मेरा सजेशन आपको सबसे पहले यही होगा कि अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले जाकर वो वीडियो देख लें, ताकि आपको एक कंपनी का ओवरऑल व्यू पता चल जाए और आपको डिसीजन लेने में आसानी रहे कि क्या आपको इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी, आप वहां से जाके वो वीडियो देख सकते हैं और उसका लिंक मैं आपको एंड स्क्रीन पर एंड स्क्रीन पर भी प्रोवाइड करा, करा दूंगी। जब ये वीडियो ख़त्म होगी तो आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी ये वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले चलते हैं सब्सक्रिप्शन स्टेटस की। डे वन यानी 8 फरवरी 2024 को जो क्यूआईबी का सब्सक्रिप्शन स्टेटस चल रहा है वो चल रहा है 0.09, यानी कि ये अंडर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। एनआईआई का जो चल रहा है वो ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है, कितने से? 26.13 से ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। रिटेल जो है 50.44 से ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा था, कब? 8 फरवरी 2024 को। फिर डे टू यानी 9 फरवरी 2024 को जो क्यूआईबी चल रहा है वो 0.90 से अंडर सब्सक्रिप्शन चल रहा है, मतलब एक 0.10 से अंडर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। जो अभी तक एप्लीकेशन आई है वो 0.90 आई है, 0.90 आई है, एक होता तो यानी कि जितने शेयर ऑफर किए गए थे उतने शेयर्स के एप्लीकेशन आ चुकी है, पर अभी जो है वो 0.90 यानी 0.10 से ये अंडर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। एनआईआई चल रहा है ओवर सब्सक्रिप्शन कितने से? 73.19 से ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। रिटेल चल रहा है 133.86 से ओवर सब्सक्रिप्शन, कब? 9 फरवरी 2024 को। 10 फरवरी को सैटरडे था इसलिए ये मार्केट ऑफ था, तो हमारे पास इसका डिटेल नहीं है। 11 फरवरी जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस दिन संडे है, इसलिए आज का दिन भी मार्केट बंद है, तो इसलिए हमारे पास इस डे का भी सब्सक्रिप्शन स्टेटस का डाटा नहीं है। सिर्फ हमारे पास 8 फरवरी और 9 फरवरी का ही डाटा है। तो अभी तक पर जब ये मार्केट ओपन होगा यानी कि 12 फरवरी 2024 को, तब जो इसका सब्सक्रिप्शन स्टेटस है कि हम अंदाज़ा लगाए तो कितना ओवर जा सकता है। तो अभी 133.86 चल रहा है रिटेल का, तो हो सकता है कि जब तक ये IPO क्लोज हो तो 400 या 500 इसके पार चल जाए, हो सकता है इससे भी ज़्यादा जाए, पर मिनिमम तो मुझे लगता है कि 400 के आसपास तो ये पहुंच ही जाएगा।
चलिए अब बात करते हैं नंबर्स ऑफ शेयर्स की, कि नंबर्स ऑफ शेयर्स में कितने शेयर ऑफर किए गए थे और कितने के लिए एप्लीकेशंस आई है। क्यूआईबी ने जो ऑफर के लिए जो ऑफर किए गए थे वो किए गए थे twelve lakh thirty one thousand two hundred के, और जो बिड आई है यानी एप्लीकेशंस आई है वो आई है eleven lakh six thousand four hundred की, इसलिए ये जीरो पॉइंट टेन से अंदर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। जो एन आई आई है उसके लिए जो शेयर ऑफर किए गए थे वो किए गए थे nine lakh twenty four thousand की, और जो बिड आई है वो आई है six crore seventy six lakh twenty three thousand six hundred की, यानी कि सेवेंटी थ्री पॉइंट वन नाइन से ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। रिटेल के लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए थे वो किए गए थे twenty one lakh fifty five thousand two hundred के, और जो एप्लीकेशन आई है यानी बिड आई है वो आई है twenty eight crore eighty five lakh four thousand की, और ये ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है one thirty three point eight six से। क्यूआईबी ने हो सकता है कि इसलिए अभी तक एप्लीकेशन नहीं की है क्योंकि इसका जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो वो एक से ज़्यादा है, और इसका जो आर ओ ई, आर ओ और आर ओ एन डब्ल्यू है वो जो था पंद्रह से कम था, यानी कि नाइन परसेंट ही चल रहा था। तो इसलिए हो सकता है कि एक रीज़न ये हो सकता है कि क्यूआईबी ने इसलिए अभी तक इसके शेयर्स के लिए एप्लीकेशन नहीं दिए, इसलिए ये अंडर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। चलिए बात करते हैं इसके GMP की। आठ फरवरी 2024 को जब ये मार्केट ओपन हुआ तो उसका जो GMP चल रहा था वो चल रहा था one sixty five point two two percent का। नौ फरवरी 2024 को भी ये जो GMP है वो सेम बरकरार रखते हुए one sixty five point two two percent चल रहा है। दस फरवरी 2024 को भी इसका GMP जो सेम one sixty five point two two percent चल रहा है। ग्यारह फरवरी 2024 यानी जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका GMP चल रहा है वो चल रहा है sixty one sixty five point two two percent. तो अगर हम प्रॉफिट की बात करें कि अगर हमें प्रॉफिट होगा, कितने अमाउंट में प्रॉफिट हो सकता है अगर ये IPO इसी प्राइस पे लिस्टेड होता है, इसी GMP पे लिस्टेड होता है, तो जैसे कि इसका जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो है one lakh thirty eight thousand का, और अगर हम इसमें GMP ऐड कर दें one sixty five point two two percent तो हमें दो लाख तीस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट हो सकता है। तो अगर हम इस डेट पे ही मार्केट में लिस्टेड होता है तो हमें कितने का प्रॉफिट होगा, दो लाख तीस हज़ार के आसपास का। पर जो GMP है वो क्या होता है, इंक्रीज़ और डिक्रीज़ होता रहता है। हो सकता है कि जब तक ये मार्केट क्लोज हो, जब तक जैसे कि बारह फरवरी को ये मार्केट क्लोज होगा तो जब ये ओपन होगा बारह फरवरी को तो इसका GMP ओपन और भी इंक्रीज़ हो जाए या फिर डिक्रीज़ हो जाए, कुछ भी हो सकता है। पर अभी जो फिलहाल चल रहा है वो क्या चल रहा है, one sixty five point two two percent चल रहा है। तो चलिए अब हम फाइनली डिसीजन लेते हैं कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। जब हमने इसकी डिटेल वीडियो बनाई थी तो उसमें हमने इसके फाइनेंस देखे थे। फाइनेंस में हमने देखे थे के पी आई। के पी आई था जिसमें एक नेगेटिव पॉइंट क्या था, एक तो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो एक से ज़्यादा था, इसके अलावा जो इसका आर ओ ई था और एक रिटर्न ऑन नेटवर्थ था वो नौ परसेंट समथिंग था, यानी कि पंद्रह से कम था। तो ये दो हमारे नेगेटिव पॉइंट चल रहे थे। इसके अलावा जो इसका दो हज़ार बाईस का डाटा था वो दो हज़ार मतलब इक्कीस से कम था, यानी कि इसका जो प्रॉफिट था 2022 में कम हुआ था 2021 से। पर इसका जो GMP है वो बहुत ही अच्छा है। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, अगर किसी कंपनी के IPO के फाइनेंस ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, पर अगर उसका GMP हंड्रेड से ज़्यादा है तो और वो व्यक्ति जो बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, ज़ीरो परसेंट रिस्क लेना चाहते हैं, तो आप बेझिझक उस IPO में अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका जो GMP है वो वन हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा है। पर ये जो IPO है सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए अभी कंसिडर नहीं करूँगी, क्योंकि इसका फाइनेंस इतने अच्छे नहीं हैं जैसे कि हमने अभी इसके केपीआई देखे। पर अगर सिर्फ IPO के से रिलेटेड देखें तो मुझे इसके इसमें IPO में अप्लाई करने में कोई बुराई नहीं लगती है, क्योंकि इसका जो GMP है वो हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा है। तो अगर मेरा डिसीजन जानना चाहते हैं तो बिल्कुल मैं इस IPO में अप्लाई करने वाली हूँ, क्योंकि इस IPO के फाइनेंस उतने अच्छे नहीं है पर इसका GMP अच्छा है। तो अगर मैं सिर्फ IPO के हिसाब से कंसीडर करूँ, लॉन्ग टर्म के हिसाब से नहीं अभी, तो मैं इस IPO में ज़रूर अप्लाई कर रही हूँ। तो अगर मुझे अप्लाई होता आ, होता है तो मुझे लगता है कि इसी के आसपास ही IPO मार्केट में लिस्टेड होगा। तो मैं इस IPO में बिल्कुल अप्लाई करने जा रही हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई रिस्क है। अगर आप फिर भी हर IPO में, हर स्टॉक मार्केट में एक कोई ना कोई रिस्क होता है, तो उस रिस्क को कंसीडर करते हुए आप डिसीजन लें। तो मेरा डिसीजन तो यही है कि मैं अप्लाई कर रही हूँ। एक बार आपके कोई भी अगर कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र है तो आप एक बार उनसे बात करें, फिर ही किसी IPO में अप्लाई करें। और एक बार इसकी डिटेल वीडियो ज़रूर देख लें, ताकि आपको भी इसके एक फाइनेंस का, एक कंपनी के ओवरऑल व्यू का, एक कंपनी के क्या काम कर दी है उसका एक पता चल जाए। तो उसका लिंक मैं आपको एंड स्क्रीन पर जब ये वीडियो खत्म होगी तब मिल जाएगा, और डिटेल वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं आपको इसका लिंक प्रोवाइड करा दूंगी, आप वहां से भी जाके उसे देख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट करके भी बता सकते हैं। और अगर आपको आगे भी इसी तरह की वीडियोस देखनी है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप इन वीडियो से आगे अपडेटेड रह सकें। तो आज के वीडियो में यहीं पे समाप्त करती हूँ। Thank you so much for watching my video.